चलिए तो फिर शुरू करते हैं। तो फिर अभी अपन डिस्कस करने वाले हैं kothari petrochemicals ltd को। इस स्टॉक को अपन ने अपनी ट्रेडिंग कम्युनिटी में भी डिस्कस किया था और काफ़ी डिटेल में किया था। तो अभी अपन देखते हैं चलिए क्या चल रहा है, है ना। तो आज फिर ये लिस्ट में आए हैं। तो इसमें ये जो आज इस स्टॉक ने 19.71% की रैली की है और अभी जो करंट प्राइस चल रही है वो चल रही है इसकी 137.25 रुपीज़ की और बुक वैल्यू जो है 32.6 रुपीज़ की है, ठीक है। अब चलते हैं, देखिए ये जो है पेट्रोकेमिकल्स मतलब Polyisobutylene जो होते हैं उसको बनाते हैं ये लोग, है ना, और बेचते हैं। और जो kothari petrochemicals नाम है कंपनी का। अब अपन इनका मैक्स चार्ट अगर देखें तो अगर इनका मैक्स चार्ट देखें तो ये अपने ऑल टाइम हाई को टच कर रहा है, ठीक है। और काफ़ी बढ़िया रैली की है, तो इसलिए अपन ने इसकी स्टडी भी की थी, तो अच्छी खासी रैली कर चुका है, ठीक है। कंपनी के बारे में केवल अच्छी चीज़ें ही दी हुई हैं, गुड क्वार्टर है और प्रॉफिट ग्रोथ भी जो है वो 31.8% सी ए जी आर के लास्ट पाँच, पाँच साल से। और ओवरऑल अगर अपन नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी लगातार प्रॉफिट में चल रही है और in fact quarter by quarter basis पर अपना प्रॉफिट यहाँ पे आपको बढ़ता हुआ भी दिखेगा, ठीक है। तो 16 करोड़ का इस क्वार्टर का इनका प्रॉफिट है। पी एन एल स्टेटमेंट पर ईयरली बेसिस पर चलें तो 39 करोड़ का मार्च 2023 का इनका प्रॉफिट है। और इसके बाद में अगर अपन कैश फ्लो की बात करें तो पॉजिटिव कैश फ्लो है। मार्च 2022 में इनका माइनस सिक्स करोड़ था, अभी इस बार 5 करोड़ का पॉजिटिव कैश फ्लो है, ठीक है। अब अगर अपन इधर शेयर होल्डिंग पैटर्न पे देखें तो यहाँ इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न नहीं दिया हुआ है। अपन एक काम करते हैं, चलिए अपन शेयर होल्डिंग पैटर्न इसमें से देख लेते हैं। तो ये ट्रेंड लाइन है, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, ट्रेंड लाइन में भी आप ये सब चीज़ें देख सकते हैं और काफ़ी डिटेल में दोनों में आपको बराबर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, चाहे आप उसमें से देखें, चाहे इसमें से देखें, चाहे स्क्रीनर से देखना चाहें स्क्रीनर से देख सकते हैं, इसमें से देखना चाहें इसमें थोड़ा अच्छा और थोड़ा कलरफुल और थोड़ा और डिज़ाइन वगैरह करके इन्होंने अच्छा बनाया है। बाकी इन्फॉर्मेशन दोनों में आपको सेम ही मिलेगी, ठीक है। और चलिए अब देख लेते हैं अपन, अपने को होल्डिंग्स वगैरह देखनी है। होल्डिंग खुल रही है अभी इनके यहाँ। ओवरऑल जैसे किसी ने पूछा भी था कि इसमें से भी आज रिपोर्ट वगैरह सब इसमें आपको सभी चीज़ें मिल जाएंगी और इसमें काफ़ी और भी इंफॉर्मेशन रहती है, उससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रहती है इसमें। बट किसी दिन हम ट्रेंड लाइन के ऊपर कैसे इसको पूरा देखना है अपन एक बार बना लेंगे। तो काफ़ी अच्छा बनाया इन्होंने साइट को। और देखते हैं, चलिए इसमें इनकी होल्डिंग्स इन्होंने कहाँ पे दिखाई हैं, मैनेजमेंट स्ट्रक्चर है, इनकी होल्डिंग्स एक सेकंड देखते हैं। चलिए ये रहा, चलिए शेयर होल्डिंग देखते हैं इन लोग ओपन हुए तो।
फॉर सम रीज़न इसमें शेयर होल्डिंग इसमें भी अच्छा ये है, चलिए ये होल्डिंग्स है, ठीक। होल्डिंग्स में अपने को साफ दिख रहा है 70.98% की होल्डिंग प्रमोटर की है और इसके बाद जो पब्लिक होल्डिंग वो है 28.93% की, ठीक है। सो यही है इसमें, है ना, 70% की, 70.98% की होल्डिंग जो है प्रमोटर्स की है और बाकी सब इसमें पब्लिक होल्डिंग है और पब्लिक होल्डिंग जो है 28.93% की है। अब चलते हैं इनके यहाँ एनालिसिस करते हैं तो अच्छा खासा वीकली बेसिस पर अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिया है। तो अपन एक काम इसमें यहाँ पे ये कर सकते हैं, एक व्यू अपन बना सकते हैं इसमें कि जो लास्ट टाइम जो विक बनी थी, हो सकता है कि अब उस विक को ब्रेक करके अपन इसमें डेली टाइम फ्रेम पर चलते हैं और एक बार इसमें एक बढ़िया सा एनालिसिस अपन लोग क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये जो है 139, ठीक, 139 के ऊपर ही यहाँ पे अपन किसी भी तरह कोई बाइंग प्लान करेंगे। अगर ये विक को ब्रेक करता है तो डेफिनेटली इसमें अपने को एटलीस्ट हमारे ओपिनियन में एक एनालिसिस यही कहता है कि एक मोमेंटम अपने को मिलना चाहिए, है ना, क्योंकि एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम के लिए साइन रहेगा ये, ठीक है। और जैसा कि हम हमेशा कहते हैं स्टॉक मार्केट में कुछ भी डेफिनेट नहीं होता, है ना, बोलचाल में निकलता है डेफिनेट, ऐसे डेफिनेट नहीं होता है। लेकिन ये है कि आप अगर एक बढ़िया रिस्क रिवॉर्ड रेशियो और सही पोजीशन साइजिंग के साथ चलेंगे तो आपका एनालिसिस अगर थोड़ा बहुत कभी कभार गलत भी हो जाए तो जब सही होंगे तो आप ज़्यादा सही होंगे। तो जब कहते हैं कि when you are right right go big, when you are wrong, है ना, एग्जिट स्मॉल, तो ये एक थ्योरी है और ये एक्चुअली ज़रूरी भी है, ठीक है। तो यहाँ 139 का ही है, 139 के ऊपर हो सकता है एक अच्छा अपने को मोमेंटम देखने मिले। 5 मिनट पर आप ट्रेल करते हुए चलिए, आराम से आपकी ट्रेलिंग हो जाएगी। बहुत तो बहुत 15 मिनट मैक्स टू मैक्स, उससे ज़्यादा बड़ी ट्रेल करना ठीक नहीं होता। और साथ में अपनी पोजीशन साइजिंग का ध्यान रखिए, स्टॉप लॉस का ध्यान रखिए, ठीक है। चलिए तो फिर इसमें इतना ही है, नेक्स्ट मिलते हैं, ओके।